हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल और के निटिंग करियेशन देखिएगा फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए एक से डेड़ साल के बच्चे के लिए बेबी बुटिज बना के लेके आई हूँ यह बेबी बुटिज हमारे 46 फंदों में बनाई गई है देखिएगा फ्रेंड्स अगर आप वेश बेबी बुटिज को बनाना चाहते हैं तो वीडियो को एंड तक देखिएगा बहुत ही आसान स्टैप में बनाई गई है अगर आप मेरे चैनल पनाई हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बैल आइकन को प्रेस लो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल आर के नेटिंग करियेशन देखिए फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए एक से डेड़ साल के बच्चे के लिए बेबी बुटिज बनाके लेके आई हूँ इस बेबी बुटिज को बनाने के लिए हम यह 46 फंदे डालेंगे यह 46 फंदे करेंगे ऐसे हैं और इसको उल्टा बना लेंगे हैं इस पूरी रोह को ऐसे उल्टा बनाते जाएंगे कि आए देखिएगा फ्रेंड्स यह बारा लाइन बनके कम्पलीट कर ली हैं देखिएगा एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे पार बारा यानि कि हमारी बारा इस तरफ बारा इस तरफ चोविस लाइयां डलके कम्पलीट हुए अब हम इसको आगे बनाएंगे तो यहाँ पे हम दस फंदे अपने क्लोज करेंगे दो का एक करेंगे ऐसे फिर इस फंदे को इस पे ले आएंगे फिर दो का एक करेंगे दो फंदे हमारे कम हो गए तेन और चार पाँच छे साथ आट और नो और दस यह दस फंदे हमारे यहाँ पे बाइंड ओफ हो चुके हैं अब आगे पूरी रो को ऐसे उल्टा ही बनाते जाएंगे इस पूरी रो को उल्टा बनाके कम्पलीट कर लेंगे यह हमारे पूरी रो उल्टे बनके कम्पलीट हुई देखेंगा फेंड यह एक साइड से हमारे फंदे ऐसे बाइंड ओफ हो गए अब आएंगे हम बैक साइड पे तो यहाँ पर भी हम अपने दस फंदे बाइंड ओफ करेंगे बंद करेंगे दो का एक दो का एक दो फंदी गठ गए हमारे फिर यहाँ पर तेन फिर इस फंदे को लेंगे शलाई पर और दो का एक कर देंगे तीन, फिर दो का एक करेंगे ऐसे, फिर इस फंदे को सलाई पे लेंगे और दो का एक कर देंगे जार, पांच, और छे, साथ, और आठ, और नो, और दस ये दस फंदे हमारे यहां पर भी बाइड ओफ हो चुके हैं अब आगे के फंदों को हम ऐसे उल्टा ही बनाएंगे इस पूरी रो को उल्टा बनाते हुए पूरा करेंगे अब हमारे दोनों तरफ से ये दस दस फंदे बाइड ओफ हो चुके हैं इसमें हमने 46 फंदे डाल ले थे तो हमारे 25 फंदे ये बाइड ओफ कर दिये गए हैं तो हमारे ये 26 फंदे बीच में बच जाएंगे यहां से हमारे बुटेज की शेप बनती जाएगी देखे फ्रेंड्स बहुत ही आसान तरीके से बताई गई है इसको आप आराम से बना सकते हैं देखे गा फ्रेंड्स ऐसे बन के आएगे दोनों तरफ से हमारे 10 दस पंदे बाइड ओफ हो चुके हैं हम आएगे हम बैक साइड में बैक साइड में इस पूरी रो को हम धागा अपनी तरफ करेंगे ऐसे इसको ओल्टा बनाती है ओल्टा बनाके पुरा करेंगे यह हमारे पूरी रो बनके कम्पलेट हुए अब आएगे हम सेधी तरफ ज्यान दीजीगा फ्रेंड अब एक फंदा बनाएंगे साइड का फिर धागा आगे करेंगे और फिर दो का एक करेंगे ऐसे फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और फिर दो का एक कर देंगे ऐसे फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और फिर दो का एक कर देंगे जो फंदा हमारा दो का इक करती हैं घटता है तो जाले डल के हमारा फंदा फिर वही बढ़ जाएगा फिर वही हमारे बराबर फंदे रहेंगे धागा अपनी तरफ करेंगे और दो का एक करेंगे धागा अपनी तरफ करेंगे, दो का एक करेंगे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, पिर दो का एक बना देंगे, ये लाश्ट का फंदा फिर सीधा ही बनाएंगे देखे फ्रेंड्स ये हमारी यहाँ पे जाली डल गई अब आएंगे हम बैक साइड में बैक साइड में इस पूरी रो को हम थागा अपनी तरफ करेंगे ऐसे उल्टा बनाएंगे जो फंदा जाली से बना हुआ है उसको भी हम उल्टा ही बनाएंगे ऐसे इस पूरी रो को उल्टा बनाके पूरा करेंगे देखेगा फ्रेंड्स ये हमारी जाली डल के तरफ कम्पलेट हुई ये हमारी जाली डल गई अब हमारे ये दोनों साइड से 10-10 पंदे कम हो गए थे और ये बीच में हमारे 26 पंदे बच गए टोटल हमारे यहाँ पे 46 पंदे थे तो अब हम यहाँ पे अपना बोर्डर बनाएंगे एक पंदा सीधा धागा अपनी तरफ एक पंदा उल्टा धागा पिछे एक पंदा सीधा फिर धागा अपनी तरफ एक पंदा उल्टा धागा पिछे एक पंदा सीधा धागा अपनी तरफ एक पंदा उल्टा धागा पिछे एक पंदा सीधा ऐसे ही पूरा बोर्डर बना लेंगे कि हम इसका जितने भी आपको चाहिए आप उपर उतना ही बॉर्डर बना लिजे इसको बना कि मैं आपको दिखाती हूँ देखे फ्रेंट्स अब यह हमारा बॉर्डर बनके कम्पलेट हुआ यह बीच में हमारे जाले डल गई उपर हमारा यह बॉर्डर बन गया अब हम इन फंदों को यहां से बाइंड ओफ करेंगे यानि कि बंद करेंगे तो दो फंदे का एक करेंगे ऐसे फिर फंदे को सलाई पे लेंगे और फिर दो का एक करेंगे फिर इस फंदे को सलाई पे लेंगे और दो का एक करेंगे फिर सलाई पे लेंगे और दो का एक करेंगे हैं को 2 का 1 करेंगे ऐसे फिर सलाइप लेंगे फिर 2 का 1 करेंगे फिर इस पंदे को सलाइप लेंगे और 2 का 1 करेंगे ऐसे ही स्थल्वाह करके श生nen पूरे सलाही को complete देड़ेट करनेने他 लोगा herself and work करेंगे आसे तरwegen घरन फिर दोर पड़त एक करेंगे और और दोरैंगे और दोर्ट करेंगे ऐसे फिर दो का एक करेंगे फिर सिलाई के डालेंगे और दो का एक कर देंगे ऐसे अब इस फंदे को थोड़ा सा लंबा काट लेंगे आख से त्योंकि इस फंदे से ही हम अपने सिलाई करेंगे ऐसे देखेगा फैंट्स ऐसे इस तरह से हमारी बन के आईगे इसको सीदे इसे को अंदर की तरफ करेंगे ऐसे और इसको बहार करेंगे अब इसको यहां से जैसे हमारी इस तरह से बन के आई है अब इसको ऐसे फोल्ड करेंगे और यहां से सिलाई करने लगेंगे और यहां से करते हुए यहां से चारो तरफ से इसकी यहां से सिलाई कर देंगे यहां से सिलते हुएasे जाएंगे और यहां तक इसको सिल देंगे, ऐचे इसके सिलाई करेंगे, इसके चार cuo तरप से इहां तक शिलाई करके इसको कम्प्लेट करेंगे, देखेगा अब हमारी यहां से सिलके कम्प्लेट हुई, अब हम इसको ऐसे सीधा करेंगे हैं अब है से इसको सीधा कर लेंगे ये हमारी बहुत प्यारी और चुटीज बेबी बूटीज बने के आएगे कि अब हम इसमें से अपनी डोरी डालेंगे जो हमारी जाली डली हुए है इसके अंदर से ऐसे डोरी को फिरो देंगे ऐसे ऐसे इसमें से डूर डाल देंगे यानि बच्चे के पैर में से ये निकले लेना देखेगा फ्रेंड्स ऐसे हमारी ये बेबी बुटीज बनके कम्प्रेट होए बहुत ही आसान मैथट से बनाई गई है और बहुत ही कम समय में ये बनके तयार होती है देखेगा फ्रेंड्स अगर आपको मेरी बेबी बुटीज पसंद आए और मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो के नोटिकेशन आपको सबसे पहले देखने को मिल सके थेंक्यू